हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है Rajasthan Academy पे। जैसे आपको पता है, हम लोग रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं। आज हम बात करेंगे Dr bhim Rao ambedkar law University के बारे में। जैसे आपको पता ही होगा, लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि एग्जाम फॉर्म आपके स्टार्ट हो जाएंगे आपके मार्च फर्स्ट वीक में, बट अभी तक एग्जाम फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए हैं। मार्च मिड आ चुका है। अभी आज के न्यूज़पेपर में आपकी अपडेट आई है जो है ALU UNIVERSITY के बारे में। उन्होंने बताया है कि यूनिवर्सिटी के अंदर प्रॉपर रूप से स्टाफ नहीं होने के कारण सारी प्रोसेस लेट चल रही है, तो पूरा काम नहीं हो पा रहा है, प्रोसेस से काम नहीं हो पा रहा है, इसलिए उन्होंने आपके एग्जाम फॉर्म काफ़ी लेट स्टार्ट होने का उन्होंने बताया है कि एग्जाम फॉर्म वो जल्द से जल्द स्टार्ट करवाने की कोशिश कर रहे हैं, काम प्रोसेस में चल रहा है। आपका एग्जाम फॉर्म कभी भी स्टार्ट हो सकता है, उसके बारे में कोई डेट नहीं आई है, ना मैं आपको कोई डेट बता सकती हूँ, क्योंकि जब कोई चीज़ डिले हो रही है तो वो कितनी डिले होगी या कितनी जल्दी होगी वो नहीं जानते, बट यूनिवर्सिटी कोशिश कर रही है कि आपके एग्जाम फॉर्म जल्द से जल्द स्टार्ट करें। अब एग्जाम फॉर्म इतने लेट हो रहे हैं तो आप अपना एग्जाम सोच सकते हैं कि कब होगा। एग्जाम आपका काफ़ी लेट होने वाला है। जो ALU UNIVERSITY की Exam Date रहने वाली है वो काफ़ी ज़्यादा लेट रहने वाली है। I think वो अगस्त तक जाएगी आपकी। जैसे लास्ट ईयर एग्जाम आपके लेट हुए थे कोविड के रीज़न से, उसी प्रकार इस बार भी आपके एग्जाम लेट होंगे। रीज़न चाहे कुछ भी रहे वो हम देखते हैं, बट आपके एग्जाम अगस्त तक पक्का जाएंगे, क्योंकि अभी एग्जाम फॉर्म स्टार्ट होने की कोई डेट नहीं पता है हमें। हम उसको कल की भी माने तो आपका अप्रैल महीना पूरा एग्जाम फॉर्म में जाने वाला है। उसके बाद में एक दो महीने प्रोसेस रहेगी, फिर उसके बाद में टाइम टेबल आएगा आपका, तो इन सब में काफ़ी टाइम जाने वाला है। अब कोई भी आपकी Dr bhim Rao ambedkar University की कोई नई अपडेट आती है तो आपको हम सबसे पहले बताएंगे। इसी के साथ में वो सब न्यूज़ और सब चीज़ हम आपको हमारे Telegram और व्हाट्सएप ग्रुप पे भी शेयर करेंगे। यदि आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है हमारा व्हाट्सएप ग्रुप तो आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। इसी के साथ में आपको लास्ट ईयर के यदि पेपर चाहिए तो वो हमारे चैनल पे अपलोड किए हुए हैं, प्ले लिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। इसी के साथ में आप Rajasthan Academy and ALU University last year papers लिख के सर्च करेंगे तो भी आपको वो सारे पेपर्स मिल जाएंगे। और कैसे आंसर राइटिंग करनी है, किस प्रकार प्रिपरेशन करनी है, उसके लिए भी हमने पूरा वीडियो बनाया हुआ है, तो वो चैनल पे जाके आप चेक कर सकते हैं। अब कोई भी नई अपडेट आती है, नोटिफिकेशन आती है, तो मैं आपको सबसे पहले उसके बारे में बताऊंगी। Thank you for watching. और कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और ये एग्जाम फॉर्म की बात और जो हम लोगों ने Exam Date की बात की है वो दोनों ही एग्जाम्स के लिए है, एलएलबी के लिए भी है और बीए एलएलबी के लिए भी है, क्योंकि दोनों के ही जो टाइमिंग में होने वाले थे एग्जाम उनसे वो लेट होंगे। Thank you for watching.